नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब बच्चों को हमारे चैनल sarkari Result में। तो आप सभी बच्चों को जो प्रॉब्लम थी बहुत टाइम से नहीं बल्कि दो तीन दिन से, ओपन बुक एग्जाम जो रिजल्ट डिक्लेयर हुए थे उनके रिजल्ट्स जब आए तो बहुत सारे बच्चों के लिए एक मुसीबत बन गई कि इसमें ER आ गया, इसमें फेल आ गया, इसमें ये आ गया। तो अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो अपडेट की थी जिसमें कि मैंने आपको बताया था कि आप सभी बच्चों का जो ER के जो बच्चे हैं जिनका ER आया है, जो एक्स स्टूडेंट हैं, जो फेल हो गए हैं, जिनका एफ लिखा आ रहा है, उन सभी बच्चों का एक ईमेल आएगा जिसपे आपको सभी चीज डॉक्यूमेंट अपना सेंड करना है। तो आज रिसेंटली मैं पहुंच गया एसओएल के ऑफिस, वहां देखा बहुत सारी आ, मतलब कि रस थी। बेसिकली रस किस बात की थी, तो बच्चे थे वहां पे बहुत सारे जो कि Rechecking की फॉर्म लाइन में लगा के खड़े थे। लाइन दोस्तों बहुत लंबी थी। वहां पे जब गया तो नोटिस लगी थी एक बोर्ड पे। बोर्ड पे नोटिस क्या लगी थी वो चीज मैं आपको एक बार बता देता हूं, फिर आपको मैं जो आगे की प्रोसेस है वो बताऊंगा। बोर्ड पे नोटिस लगी थी कि आप जो थर्ड ईयर के बच्चे हैं, जिन बच्चों का RA और AB आया है, यहाँ पे एक्स स्टूडेंट की अभी बात नहीं कर रहा हूं, एक्स स्टूडेंट की मैं बात आगे करूंगा, आगे की जो आगे जो आएगा अभी वीडियो, उस वीडियो में अभी इसी जो चीजें मैं बात करूंगा। तो अभी ओनली जो बात कर रहा हूं मैं बीए प्रोग्रामिंग थर्ड ईयर के बच्चों का, ना कि बीकॉम का भी नहीं बात कर रहा, ना ही किसी ऑनर्स का। तो बी, जो बीए प्रोग्रामिंग के बच्चे थे, अगर उनका RA या फिर AB आया है तो वो अपने पोर्टल पे वेब लिंक पे क्लिक करके अपनी पीडीएफ स्कैन करके अपलोड कर देंगे। ये तो आपका सोल्यूशन हो गया। अब बात करते हैं एक्स स्टूडेंट का, जिनका ER आया है और फेल आया हुआ है। अगर यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों कि यहाँ पे इन्होंने Rechecking की प्रोसेस को ही डॉक्यूमेंट की तरह बना के आपको ईमेल करने के लिए बोला गया है। तो आपको क्या करना है, आपको ये चीज जरूरी से जरूरी करना ही है, क्योंकि इसके बाद कोई ऑप्शन अब रहा नहीं। यहाँ पे इन्होंने बताया था कि हम एक ईमेल प्रोवाइड करेंगे, तो यहाँ पे ईमेल उन्होंने प्रोवाइड किया है। ईमेल इसलिए प्रोवाइड किया है ताकि वो Rechecking के फॉर्म, री इवोल्यूशन के फॉर्म वो उस ईमेल पे अपना ले सके। अब Rechecking की फॉर्म आपको कैसे फिल करना है, कैसे आपको डॉक्यूमेंट स्कैन करना है, क्या क्या आपके डॉक्यूमेंट में लगेगा, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो एक बार फिर से मैं बता दूं कि ये एक्स स्टूडेंट बच्चे करेंगे, लेकिन जो बीए प्रोग्रामिंग के थर्ड ईयर के बच्चे हैं जिन्होंने सभी पेपर दिए थे, उन बच्चों का सिर्फ और सिर्फ RAAB ये दो चीज जिसमें आया है वो बच्चे अपना पोर्टल पे Answer Sheet अपलोड करेंगे, जो कि प्रीवियस उनके पास जो Answer Sheet थी वो। अगर प्रीवियस Answer Sheet नहीं है आपके पास तो आप एक काम कर सकते हैं, अगर कहीं से क्वेश्चन पेपर का अरेंज हो सकता है आपके पास से, तो आप अरेंज करके आप वहां पे अपना आंसर ओबी स्क्रिप्ट लिखकर आप अपलोड कर सकते हो।
अब बात करते हैं बीए प्रोग्रामिंग बच्चों की, उन बच्चों की जिनका फेल आ रखा है, सीधा सीधा फेल, उन बच्चों के लिए भी Rechecking री इवोल्यूशन का प्रोसेस अभी अवेलेबल है। अभी जो मतलब जब रिजल्ट डिक्लेयर होता है तो उसके 10 दिन के अंदर अंदर आपको Rechecking और री इवोल्यूशन का फॉर्म भरना होता है। पहले क्या था कि पहले आपको Rechecking और री इवोल्यूशन की फॉर्म जो होती है उसको एसओएल के पास ले जाने के पड़ते थे, उसके बाद वहां से वेरीफाई होता है, उसके बाद वो DU के ऑफिशियल ब्रांच में जाता है। इस बार ऐसा नहीं है दोस्तों, कोविड के चलते यहाँ पे देखते हुए एसओएल ने एक ईमेल प्रोवाइड किया है। ईमेल आपको हमारे जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही साथ आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा ईमेल। इस ईमेल पे आपको क्या करना है, सभी डॉक्यूमेंट स्कैन करके आपको ईमेल कर देना है। ईमेल आपको एक बार ही करना है और ध्यान रहे अच्छे से अच्छे जगह पे जाके नेटवर्क पे करें, क्योंकि जो ईमेल करोगे वो सिर्फ और सिर्फ एक बार करना, ऐसा नहीं कि आप तीन चार बार उनको ईमेल कर देना। एक बार ईमेल करना और वेट करना ईमेल का। अब बात करते हैं Rechecking के जो प्रोसेस है, प्रोसेस कैसे होगा। Rechecking के प्रोसेस के लिए सबसे पहले आपको फॉर्म मतलब डाउनलोड करना होगा, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से जाइए, आप फॉर्म को डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद प्रिंट आउट निकलवा के उसको फॉर्म फिल कीजिए। फॉर्म फिल करने के बाद वहां पे ऑप्शन होगा किस सब्जेक्ट में आपको आ, मतलब फेल आया है और जो एग्जाम में जो रिजल्ट में है, रिजल्ट में आपको क्या शो हो रहा है, ER शो रहा शो हो रहा है या फेल शो हो रहा है या AB शो हो रहा है। क्योंकि एक्स स्टूडेंट के बच्चों का अब्सेंट भी शो हो रहा है, ER भी शो हो रहा है, किसी किसी का तो फेल भी शो हो रहा है। तो सभी चीज आपको कोड लिख लेना है अपने सब्जेक्ट का। उसके बाद जो आपका जो मार्क्स है, मार्क्स कितना आया है वो चीज वहां पे आपको लिखा जाएगा। आपका Admit card पे जो रोल नंबर था, एग्जामिनेशन रोल नंबर, वो चीज भी लिखी जाएगी। और हाँ, आपको जो डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा, डॉक्यूमेंट में आपको ओबीई स्क्रिप्ट, यानी कि अगर आपके पास Answer Sheet है तो आप उसको भी स्कैन करके अपलोड करना है। साथ ही साथ आप आपका जो एसओएल का आईडी कार्ड है वो भी आपको अपडेट करना है। उसके बाद आपका एग्जामिनेशन जो Admit card है, Admit card बहुत से बच्चों के पास Admit card नहीं है। एक चीज आपको बताना चाहूंगा, Admit card वो इसलिए मांगते हैं क्योंकि उन्हें चाहिए एग्जामिनेशन रोल नंबर। तो आप क्या करेंगे, अगर आपके पास एग्जामिनेशन Admit card नहीं है तो आप सिंपली डैशबोर्ड से आप जाएंगे डैशबोर्ड पे, वहां पे जाके आप अपना जो लिंक है, लिंक पे जाके एग्जामिनेशन रोल नंबर कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद जब उनको ईमेल करेंगे, उस ईमेल पे तो आप वहां पे जो बॉडी होती है, बॉडी में लिख दीजिएगा कि सर मेरी Admit card आ, मतलब कि अभी तक मैंने आ, मैंने डाउनलोड नहीं की थी वेबसाइट से और वो हट चुकी है, लेकिन मुझे रोल नंबर मिल गया है, एग्जामिनेशन रोल नंबर। ये चीज मेंशन करके आपको वहां पे अपना पीडीएफ जो स्कैन कर रखे हो फाइल अटैच कर देना है। क्या क्या अटैच करना है, Admit card, स्कैन आपको री इवोल्यूशन और Rechecking के जो पेपर्स होंगे वो आपको स्कैन करना है। उसके बाद आपको Admit card स्कैन करना है और ओबीई स्क्रिप्ट यानी कि आपका जो Answer Sheet है वो Answer Sheet. एक पीडीएफ बनेगा, इन सभी का पीडीएफ ओनली ऑन एक होगा दोस्तों, ये चीज आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने आ, मतलब कि एक साथ चार चार सब्जेक्ट का फिल किया है लेकिन चारों का अलग अलग पीडीएफ बनाया है, क्योंकि जब आप री Rechecking का फॉर्म फिल करोगे तो वहां पे एक ऑप्शन आएगा जहां पे आपसे पूछा जाएगा कि आपको किस सब्जेक्ट में कितना बैक है, कितने मार्क्स हैं, तो ये सब कुछ लिखोगे तो वहां पे एक साथ चार पांच सब्जेक्ट भरने का आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया रहता है, जो कि आप फिल कर लोगे। उसके बाद आप वहां पे अपना जाके प्रोसेस कर दोगे। उसके बाद क्या होगा कि आपका जो ईमेल होगा, ईमेल वहां उनके पास पहुंचते ही आपके पास एक कंफर्मेशन मेल आ जाएगा, जो कि ईमेल आपको अगर आता है तो ठीक है, नहीं तो आप दोबारा ईमेल नहीं करेंगे। एक चीज आप श्योर हो जाना कि हाँ वो ईमेल सक्सेस हो गया है। सेंट बॉक्स में जाके आप अपनी तरफ से एक बार चेक कर लेना कि हाँ ये ईमेल सेंड हो गया। कभी कभी क्या होता है कि ईमेल सेंड नहीं होता है और वो आउटबॉक्स में जाके सेव हो जाता है, तो आप लोग एक बार चेक कर लेना आउटबॉक्स आप, आ, आपका जो सेंट बॉक्स है ये चीज कि आपका ईमेल सेंड हुआ है या नहीं हुआ है। जिनके पास क्वेश्चन पेपर नहीं है वो आंसर कैसे करेंगे, तो ये आपकी आ, मतलब कि एक हेडेक है कि आपको Answer Sheet आ, मतलब क्वेश्चन पेपर कहाँ से अरेंज करना है, क्योंकि मेरे पास अभी तक कोई भी क्वेश्चन पेपर अरेंज नहीं हो पाया है। मैंने एसओएल के जो आ, मतलब कि एक ईमेल आईडी है उन पे मैंने बात की थी, बट उन्होंने कोई उन्होंने कहा कि अभी तक हमारे पास कोई भी क्वेश्चन पेपर नहीं आया, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर क्वेश्चन पेपर हमारे पास नहीं है तो हम कैसे उनको ओबी स्क्रिप्ट में आंसर लिख के देंगे। कुछ बच्चों के पास Answer Sheet होंगे, कुछ बच्चों के पास नहीं होंगे। तो दोस्तों ये थी आज आपकी इन्फॉर्मेशन जो कि आप सभी बच्चों के लिए एक सॉल्यूशन निकाला है एसओएल ने। तो ये इस जो सॉल्यूशन है, इस सॉल्यूशन पे अगर आप चलना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है Rechecking Process के लिए जो फॉर्म है उसका, री इवोल्यूशन के लिए जो फॉर्म है उसका। अब दोनों में डिफरेंस क्या है, Rechecking जो है आपका पूरा पेपर चेक होगा और री इवोल्यूशन में है आपका कि आपको क्या करना होगा, आपके जो जितने नंबर दिए होंगे उन नंबर को कैलकुलेट किया जाएगा। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको पेमेंट भी करना है। ये मत सोचिए दोस्तों कि ये फ्री में हो रहा है, पेमेंट आपको करना है। पेमेंट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आपसे पेमेंट हो रहा है तो ठीक है, नहीं तो आप अपने नियर बाई साइबर कैफे जा सकते हो, वहां पे जाके आप वहां पे पेमेंट करा सकते हो। पेमेंट की एक रिसिप्ट आपको मिलेगी, वो रिसिप्ट भी आपको स्कैन करके उसी पीडीएफ में अटैच करके आपको एक पीडीएफ बना के सेंड कर देना है। पीडीएफ कैसे कैसे बनाना है, पहले Rechecking का फॉर्म, उसके बाद आपका Answer Sheet, उसके बाद आपका Admit card, उसके बाद आपका SOL roll number, sorry SOL का आईडी कार्ड, उसके बाद आपका जो पे जो पे किया आपने फीस उसकी जो रिसिप्ट होगी वो रिसिप्ट।
इन सभी चीज की आपको पीडीएफ बनानी है, सिर्फ और सिर्फ एक पीडीएफ, और अपने जो ईमेल है ईमेल पे अपलोड कर देना है। इस सब कुछ की जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, लाइन बाय लाइन क्या चीज पहले आपको डाउनलोड करना है क्या चीज नहीं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करना और हमारे चैनल पे अगर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ जरूर से जरूर शेयर करना प्लीज दोस्तों, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का ये लास्ट ईयर है, तो लास्ट ईयर उनका बच जाएगा। चल मिलते हैं, बहुत जल्दी मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। और इंस्टाग्राम पे कोई अगर आपको दिक्कत है तो इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। जो बच्चे इंस्टाग्राम पे नहीं है वो फेसबुक पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।